UPSC topper subham kumar को अपनी मेहनत और रातों की नींद उड़ाने का ही नहीं बल्कि पीढ़ी दर पीढ़ी की मेहनत का भी फल मिला है। जबकि हम यूपीएससी सिविल सेवा टॉपर्स के संघर्षों के बारे में जानते हैं, उनके पिता देवानंद सिंह भी एक ब्राइट स्टूडेंट रहे हैं। हालांकि पैसों की कमी के कारण वह अपने सपनों को हासिल नहीं कर सके। बिहार के कटिहार के रहने वाले देवानंद सिंह पढ़ाई में बहुत अच्छे थे और उन्नीस सौ तिरासी में आईआईटी की एडमिशन परीक्षा पास करना चाहते थे और वह एक टीचर भी थे, लेकिन दुर्भाग्यवश घटना में देवानंद के पिता का निधन हो गया। देवानंद ने आईआईटी का फॉर्म भी भर लिया था, लेकिन उन्हें परीक्षा देने के लिए पाँच सौ रुपये की जरूरत थी, जो उस समय पाँच सौ रुपया जुटा पाना भी देवानंद के लिए बहुत मुश्किल था। जब शुभम के पिता और उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक के मैनेजर को बताया कि उनके बेटे ने उनके सपनों को पूरा किया तो उनकी आंखों से आंसू आ गए थे। अब यूपीएससी सिविल सर्विस में नंबर वन रैंक पाने के बाद शुभम बिहार में रहकर राज्य के विकास पर फोकस करना चाहते हैं। वह ग्रामीण क्षेत्रों में वंचितों के लिए काम करना चाहते हैं। शुभम की शुरुआती पढ़ाई उनके गांव कुम्हारी से हुई है और बाद में उन्होंने छठी से दसवीं तक पढ़ने के लिए पूर्णिया के परोरा के विद्या बिहार स्कूल में एडमिशन ले लिया। फिर उन्होंने चिन्मयानंद बोकारो से ग्यारहवीं और बारहवीं की पढ़ाई पूरी की। यूपीएससी टॉपर शुभम ने आईआईटी बॉम्बे से सिविल इंजीनियरिंग में बीटेक भी किया है, जिसे उन्होंने दो हज़ार अठारह में पूरा किया था। और आप सबको बता दें कि शुभम को भी अपनी शिक्षा पूरी करने के लिए काफी मशक्कत करनी पड़ी थी। उनकी मां पूनम देवी ने बताया कि जब वह पटना के एक आवासीय विद्यालय में एडमिशन हुआ तब वह महज छह साल के थे। उन्होंने कहा, मैं पूरी रात रोती थी, लेकिन बचपन से ही शुभम को कुछ बड़ा करने का था। फिर शुभम ने इससे पहले दो हज़ार अठारह में यूपीएससी परीक्षा दी थी, लेकिन रिजल्ट उनके पक्ष में नहीं रहा था।